Class five, subject computer, chapter six, chapter name more about PowerPoint 2013। PowerPoint application को mobile में कैसे यूज़ करेंगे? सबसे पहले आपको PowerPoint एप्लीकेशन mobile में ओपन करना है। राइट हैंड साइड की ओर देखिए, टॉप में प्लस का साइन है, उसको प्रेस करना है। देखिए आपका यहाँ पे दिखा रहा है क्रिएट इन स्लाइड, यहाँ पे आपको चूज़ करना है ब्लैंक प्रेजेंटेशन। आपका यहाँ पे स्लाइड वन आ गया है, आप देख सकते हैं नीचे की ओर उसका प्रीव्यू बीच में दिखा रहा है। आपका यहाँ पे double tap to add title, यहाँ पे डबल क्लिक करना है। कर्सर का साइज बड़ा दिख रहा है, आप एक काम कीजिए, ये आप एरो में क्लिक कीजिए, साइज जो सिक्सटी है उसको कम कर दीजिए। यहाँ पे हम क्लिक किए थर्टी टू, कर्सर का साइज छोटा हो गया। आप कौन सा कलर में लिखना चाहते हैं, आप यहाँ पे फॉन्ट कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे चैप्टर का नाम, बैक कर देते हैं, more about PowerPoint 2013। First text box finished हो गया। अभी सेकंड टेक्स्ट बॉक्स में हम लोग डबल क्लिक करके लिखेंगे chapter six. Slide one complete हो गया। इसका भी हम लोग क्या करेंगे, कलर दे देंगे रेड। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइड वन कंप्लीट हो गया। सेकंड स्लाइड लाने के लिए राइट हैंड साइड में देखिए नीचे की ओर प्लस का साइन है, उसमें हम लोग क्लिक करेंगे। सेकंड स्लाइड आ गया। सेकंड स्लाइड में हम लोग को ये जो ऊपर वाला टेक्स्ट बॉक्स है इसमें डबल क्लिक करना है। यहाँ पे लिखना है chapter focus. Second text box में हम लोग को डबल क्लिक करना है। यहाँ पे हम लोग को लिखना है PowerPoint animation. Next line में जाने के लिए एंटर की प्रेस करना है। यहाँ पे लिखना है using slide transition. Next line में जाने के लिए एंटर की। यहाँ पे लिखना है slide show option in PowerPoint. Next line में जाने के लिए एंटर की। Creating organization chart.
स्लाइड कंप्लीट हो गया, बाहर में क्लिक करेंगे। सेकेंड स्लाइड भी हम लोग का कंप्लीट है। अभी हम लोग को क्या करना है, थर्ड स्लाइड ऐड करना है। तो उसके लिए देखिए मोबाइल का नीचे की ओर प्लस का बटन है, उसमें हम लोग को क्लिक करना है। थर्ड स्लाइड आ गया है। इसमें हम लोग को क्या करना है, हेडिंग में हम लोग को देना है PowerPoint animation. Second text box में हम लोग को डबल क्लिक करना है। यहाँ पे हम लोग को लिखना है, नहीं लिखने से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट रिकॉर्ड करके हम लोग ऐड कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, आप एरो में क्लिक करना है, इंसर्ट पे जाना है, नीचे की ओर आइए, यहाँ पे दिखा रहा है ऑडियो। ऑडियो में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है रिकॉर्ड ऑडियो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो रेड बटन है इसको प्रेस करेंगे, ऐड कर देंगे। हम लोग का यहाँ पे टेक्स्ट आ गया, हम लोग इसको बैक कर देंगे। अभी हम लोग को क्या करना है, आप चाहें तो यहाँ पे लिख भी सकते हैं, बैक आके you can animate every object present on the slide in a different style by using animation tool of PowerPoint, full stop. ये स्लाइड भी कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग बाहर खाली जगह में प्रेस करेंगे। फोर्थ स्लाइड लाने के लिए मोबाइल का नीचे की ओर देखिए प्लस का साइन है, उसमें क्लिक करेंगे। फोर्थ स्लाइड आ गया। फोर्थ स्लाइड में हम लोग क्या करेंगे, insert picture. Second text box में हम लोग डबल क्लिक करेंगे। बैक इधर आप यहाँ से आप एरो में क्लिक करेंगे, टाइप में आएंगे, इंसर्ट में आएंगे, यहाँ पे आपका पिक्चर है, फोटोज़ में आएंगे, यहाँ से आपको सिलेक्ट पिक्चर करना है। तो हम यहाँ पर चले जाते हैं, ये आपका पिक्चर।
यहाँ से डन कर दिए। तो देखिए यहाँ पे हम लोग का पिक्चर आ गया। अभी हम लोग को क्या करना है, बैक आना है, बैक आना है। स्लाइड फोर कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग जाएंगे फिफ्थ स्लाइड ऐड कैसे करना है। ये आपका राइट हैंड साइड में देखिए प्लस का बटन है, इसको प्रेस करना है। फिफ्थ स्लाइड आ गया है। यहाँ पे हम लोग करेंगे insert shape. Second text box में हम लोग डबल क्लिक करेंगे, आप एरो में क्लिक करेंगे, टाइप में आएंगे, इंसर्ट पे आएंगे। यहाँ पे हम लोग का है शेप, आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा शेप है। आप यहाँ से कोई भी शेप ले सकते हैं। सपोज मान लीजिए हम लोग यहाँ पे सर्कल सेलेक्ट किए, आप यहाँ पे देखिए सर्कल आ गया। अभी हम लोग सर्कल का कलर देना चाहते हैं तो ये आपका फिल कलर में आएंगे, एरो में क्लिक करेंगे तो बहुत सारा कलर आएगा, आप यहाँ से कलर चूज कर सकते हैं। ये है आपका आउटलाइन कलर, आप यहाँ से उसका बॉर्डर कलर दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे क्लिक करते हैं ब्लू, ब्लू कलर हो गया। ओके, अभी हम लोग को क्या करना है, ये जो सर्कल है इसका डुप्लीकेट क्रिएट करना है। तो आप इसको थोड़ा देर दबा के रखिए, इसको बैक आइए पहले, इसको थोड़ा देर दबा के रखिए। तो देखिए आपका यहाँ पे दबा के रखने से भी आपका कॉपी नहीं हो रहा है। अभी आपका सिलेक्ट हो गया, आप इसको थोड़ा देर दबा के रखिए, आपका यहाँ पर डुप्लीकेट आ गया। देखिए तो अभी फर्स्ट वाला जो सर्कल था उसका ग्रीन कलर रहेगा, सेकंड वाला जो सर्कल है उसका कलर अभी हम लोग चेंज करते हैं, येलो कर दिए। ओके, तो ये हो गया हम लोग का डुप्लीकेट स्लाइड। अभी हम लोग क्या करेंगे, सिक्स्थ स्लाइड ऐड करेंगे। तो देखिए मोबाइल का राइट हैंड साइड में ऐड का बटन है, या यानी कि प्लस का बटन, उसको प्रेस करेंगे। सिक्स्थ स्लाइड आ गया है। इसमें हम लोग इंसर्ट टेबल, ओके, सेकेंड स्लाइड में हम, सॉरी, सेकेंड टेक्स्ट बॉक्स में डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लोग आप एरो में क्लिक करेंगे, होम टाइप में आएंगे, इंसर्ट में क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लोग का टेबल है, देखिए यहाँ पे टेबल आ गया। यहाँ पे तीन रो तीन कॉलम आ गया। तो फर्स्ट कॉलम का फर्स्ट रो में हम लोग लिखेंगे एनिमेशन कैटेगरी, सेकंड कॉलम का फर्स्ट रो में लिखेंगे पर्पस, थर्ड कॉलम का फर्स्ट रो में लिखेंगे एग्जाम्पल्स। अभी हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट कॉलम का सेकंड रो में हम लोग लिखेंगे एंट्रेंस, फर्स्ट कॉलम का थर्ड रो में लिखेंगे एम्फासिस, सेकंड कॉलम का सेकंड रो में लिखेंगे कंट्रोल्स, सेकंड कॉलम का थर्ड रो में लिखेंगे एनिमेट, थर्ड कॉलम का सेकंड रो में लिखेंगे अपीयर, थर्ड कॉलम का थर्ड रो में लिखेंगे पल्स। ये स्लाइड भी हम लोग का कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग को क्या करना है, सेवन स्लाइड ऐड करना है। तो देखिए यहाँ पे प्लस का बटन है, उसको प्रेस करेंगे, स्लाइड सेवन आ गया। यहाँ पे हम लोग को करना है insert video. Second text box में हम लोग को डबल क्लिक करना है, अप एरो में क्लिक करना है, टाइप में आना है, इंसर्ट पे आना है। देखिए यहाँ पे वीडियो है, इसको क्लिक करना है, वीडियो में जाना है, वीडियो आपको सिलेक्ट करना है।
ये वीडियो मैंने सिलेक्ट कर दी। वीडियो का पोजीशन दे दीजिए कहाँ पे आपको रखना है। बैक आना है, बैक आना है। अभी जैसे देखिए ये हम लोग का slide one, slide two, slide three, slide four, slide five, slide six, ये हम लोग का स्लाइड सेवन। तो जितने भी हम लोग का स्लाइड्स है उसमें हम लोग क्या करेंगे, एनिमेशन एंड इफेक्ट डालेंगे। तो अभी हम लोग स्लाइड वन सिलेक्ट किए, ये आप एरो में क्लिक करेंगे, टाइप में आएंगे, ये है आपका ट्रांजिशन, यहाँ पे आपका है ट्रांजिशन इफेक्ट। तो आप यहाँ पे कर सकते हैं फेड, अप्लाई टू ऑल, सब में आ जाएगा। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, आप यहाँ पे आइए, बैक, स्लाइड वन को सिलेक्ट करना है। स्लाइड वन में सिलेक्ट करने के बाद आप एरो में क्लिक कीजिए, टाइप में आइए, slide show from beginning, slide one, slide two, slide three, slide four, slide five, slide six, slide seven,
इसके सारे बुरे कामों में इसका साथ ही तो नाम है। आज तो मैं।
exit.